हाय गाइस गाइस बहुत से लोग मुझसे तीन से चार तरीके के सवालों के जवाब जानना चाहते हैं। पहला सवाल है कि ये जो मैं आपको ऑपरेटर ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी सिखा रहा हूँ, इसकी एक्यूरेसी कितनी है? क्या यह ऑपरेटर का जो डेटा है एफ I D I का, क्या यह वाकई में ही काम करता है? दूसरा सवाल है कि मार्केट के अंदर राइट टाइम एंट्री और राइट टाइम एग्जिट कौन सा होना चाहिए और हम कैसे पता करें? तीसरा सवाल है कि मैं अपनी वीडियो के अंदर अपने कोर्स को प्रमोट करता हूं, ठीक है, हर बार मैं अपना कोर्स सेल करने की कोशिश करता हूं और मेरे वीडियो के अंदर ना तो कोई लॉजिक होता है और ना ही कोई इन्फॉर्मेशन होती है। और चौथा सवाल है, ठीक है, कि ये मार्केट जो वर्क कर रहा है, ठीक है, जो मैं आपको बता रहा हूं कि इसके पीछे लॉजिक होना चाहिए, इसके पीछे F I D I data होना चाहिए, इसके पीछे सपोर्ट रेजिस्टेंस होना चाहिए, तो यह चीज़ के लिए भी मुझसे सवाल किया जा रहा है कि यह चीज़ भी बकवास है, काम नहीं करती है। तो मैं आपके हर एक सवाल का जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। पहला सवाल है कि ये जो ऑपरेटर ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी है इसकी एक्यूरेसी कितनी है और ये मार्केट, मार्केट में काम करती भी है या नहीं करती है। देखिए, अगर आपने हमारा कल का वीडियो देखा होगा तो कल के वीडियो में मैंने आपको पहले ही क्लियर कर दिया था कि एफआई नहीं चाहते हैं कि वह मार्केट को ऊपर लेकर जाए, वह अभी इंटरेस्टेड नहीं है। लेकिन यहाँ पर जो डीआई कैश सेगमेंट की खरीदारी हुई थी और एफआई ने इंडेक्स फ्यूचर, स्टॉक फ्यूचर और स्टॉक ऑप्शंस में जो ये खरीदारी की थी, ये जो चार जगह खरीदारी थी, इस डेटा को देखकर मैंने ये कहा था कि यह डेटा बुलिश है, लेकिन स्ट्रांग बुलिश नहीं है। यह स्ट्रांग बुलिश तब होता जब एफआई इंडेक्स ऑप्शंस में भी खरीदारी करते और वह यहां पर कैश सेगमेंट में भी खरीदारी करते, तब यह जाकर मार्केट ट्रेंडिंग हो सकता था, ठीक है। लेकिन यहां पर एफआई ने बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया कि वह मार्केट को ऊपर लेकर जाएंगे और सिर्फ डीआई, सिर्फ डीआई के बेस पर अकेला मार्केट एक ट्रेंडिंग मूव नहीं पकड़ सकता, ठीक है। तो यह डेटा बुलिश था लेकिन स्ट्रॉन्ग बुलिश नहीं था। अब आते हैं इस डेटा के अकॉर्डिंग चार्ट पर कि मार्केट ने क्या एक्चुअल में इसी तरीके से वर्क किया या नहीं किया। देखिए, मार्केट ने अपना एक सपोर्ट लेवल क्रिएट किया, ठीक है, और वहां से एक अपसाइड का मूव पकड़ा, उसके बाद फिर से मार्केट नीचे आया, फिर से मार्केट ने कुछ पॉइंट अपसाइड के दिए, ठीक है, मार्केट इसी तरीके से वर्क करता रहा, ठीक है। तो यहां पर ये जो एक इस लेवल से मार्केट ऊपर की साइड गया, तो यहां पर आपका दूसरा सवाल आ जाता है कि मार्केट के अंदर राइट टाइम एंट्री और राइट टाइम एग्जिट को हम कैसे पता करें। और यहां पर आप ये भी जान लेंगे कि एफ I D I का डेटा यहां पर कितना काम करेगा या नहीं करेगा। देखिए, आज आप एक चीज की गांठ बांध लीजिए जो मैंने आपको कल के वीडियो में भी बताई थी, वह यह था कि आप जब भी मार्केट के अंदर खरीदारी करेंगे वह सपोर्ट लेवल से करेंगे, ठीक है, और जब भी आप मार्केट के अंदर बिकवाली करेंगे वह रेजिस्टेंस लेवल पर आकर ही करेंगे। देखिए, जब मार्केट अपने सपोर्ट लेवल पर आएगा, ठीक है, अगर आप तभी खरीदारी करेंगे, अगर आप तभी खरीदारी करेंगे, अगर सपोज इट अगर ये मार्केट आपके फेवर में न जाकर ये ब्रेकडाउन चला जाता है, ठीक है, तो यहाँ पर आपको एक छोटा स्टॉप लॉस मिलेगा और आप मार्केट से एग्जिट हो जाएंगे, ठीक है। ऐसे ही अगर आप रेजिस्टेंस लेवल पर किसी पी को बाई करते हैं और अगर यह रेजिस्टेंस को ब्रेक करके अप साइड की तरफ, ठीक है, ऊपर की साइड जाने की कोशिश करता है, तो आप यहाँ पर भी एक छोटा स्टॉप लॉस लेकर मार्केट से एग्जिट हो सकते हैं। लेकिन जो रिटेल ट्रेडर की सबसे बड़ी गलती होती है वह मार्केट के अंदर ना तो सपोर्ट पे खरीदेगा और ना ही रेजिस्टेंस लेवल पर खरीदेगा। उसको जो लेवल्स दिखाई देते हैं उसको यहाँ पर दिखाई देते हैं बीच में, और यही इसी लेवल पर आकर एक रिटेल ट्रेडर अपना लॉस कर लेता है। जिस दिन आपने यह बात गांठ बांध ली कि हम सिर्फ सपोर्ट लेवल पर खरीदेंगे और रेजिस्टेंस लेवल पर ही बेचेंगे, ठीक है, सपोर्ट से रेजिस्टेंस लेवल और रेजिस्टेंस लेवल से सपोर्ट, तो आप ट्रेडिंग के अंदर सक्सेस हो सकते हैं। और दूसरी चीज़ यहाँ पर यह है कि रिटेल ट्रेडर यहाँ पर अपना लॉस जानबूझकर कराते हैं। इसके पीछे की एक वजह और है। मान के चलिए एक रिटेल ट्रेडर ने दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट किए, ठीक है, और उसे एक ही ट्रेड के अंदर दो हज़ार रुपये का प्रॉफिट भी हो रहा है, तो वह इस प्रीमियम को होल्ड करेगा। वह सोचता है कि यह चार हज़ार हो जाए, ठीक है, पाँच हज़ार हो जाए, छः हज़ार हो जाए, सात हज़ार हो जाए, या ये मेरा दस का दस हज़ार का बीस हज़ार हो जाए, तीस हज़ार हो जाए, वो भी सिर्फ एक दिन में। ये रिटेल ट्रेडर की दूसरी गलती है जो वह करता है, ठीक है। तो अगर आप भी इसी तरीके से मार्केट में अपना माइंडसेट लेकर जाते हैं तो उस दिन आप सिर्फ मार्केट से लॉस ही उठाएंगे, आप यहां पर इस मार्केट से उस दिन प्रॉफिट नहीं उठा सकते। तो आपको सिर्फ एक ही चीज़ करनी है, जो राइट टाइम एंट्री और राइट टाइम एग्जिट है। अगर आपने कॉल खरीदना है तो आप मार्केट के सपोर्ट लेवल पर आने का वेट करेंगे, ठीक है। और अगर आपने पुट खरीदना है तो मार्केट में आप उसे रेजिस्टेंस लेवल पर आने का वेट करेंगे, तभी आप किसी कॉल और पुट को खरीदेंगे और बेचेंगे। अब यहाँ पर जो ये तीसरा सवाल था, ठीक है, तीसरा सवाल था कि मैं हर वीडियो के अंदर अपना कोर्स सेल करने की कोशिश करता हूं। देखिए, मैंने मार्केट को चार साल दिए हैं, फोर ईयर। अब इन चार सालों में मार्केट ने मुझे बहुत बार रुलाया है, बहुत बार मैंने डीमेट ज़ीरो किए हैं और मैंने मार्केट से ये सब चीज़ों को सीखा है अपना सब कुछ देकर। तो अगर मैं यह चीज़ आप लोगों को सिखा रहा हूँ और वही जो मेरे मैं सीखा हूँ, ठीक है, अगर वही चीज़ मैं आपको सिखा रहा हूँ, आप भी प्रॉफिटेबल हो सकें मेरी तरह, तो आपके लिए बुरा क्या है? क्या ये मेरा कोर्स आपके लिए लाना गलती है? क्या ये कोर्स आपके लिए काम नहीं करेगा? अगर ये स्ट्रेटजी मेरे लिए काम करती है, मैं इस स्ट्रेटजी के साथ पैसा बनाता हूं, तो यह आपको भी बनाकर देगी।
ठीक है, यह मेरा ये ये मूवमेंट नहीं होता कि मैं आपसे आकर ये कहूँ कि आप मेरा कोर्स खरीदो ही खरीदो। मैं सिर्फ अपने कोर्स के बारे में बताता हूँ कि मेरा कोर्स इस तरीके का है, वहाँ पर मैंने मैंने इस ट्रेडिंग के कुछ लॉजिक शेयर किए हैं, तो आप उन लॉजिक्स को जानकर मार्केट के अंदर अपने ट्रेड को एग्जीक्यूट कर सकते हो, एग्जिट कर सकते हो। ठीक है, लेकिन फिर भी बहुत से लोग मुझे निगेटिव कमेंट्स करते हैं, निगेटिव बातें करते हैं, लेकिन वह वह लोग, ठीक है, ट्रेडिंग करने नहीं आते, सिर्फ मजाक करने आते हैं। ठीक है, बहुत से लोग कहते हैं कि मुझे अपने प्रॉफिट डालने चाहिए, बहुत से लोग कहते हैं कि मैं प्रॉफिट ना डालूं। ठीक है, अगर मैंने कुछ वीडियोस में प्रॉफिट डाला भी था तो बोल रहे थे कि मुझे इस जो पेज है मेरा, मुझे उसको रिफ्रेश करना चाहिए। किसी दिन बोलेंगे कि मुझे डीमेट से अपने सेविंग्स अकाउंट में पैसा लाकर दिखाओ तभी हमें ट्रस्ट आएगा। तो हम सिर्फ लोगों के अंदर कमियां ढूंढ रहे हैं। ठीक है, हम उन्हें बताना चाह रहे हैं कि ये चीज़ें काम नहीं करती हैं क्योंकि हम तो फेलियर हैं ही और तुम्हें भी कर कर रहेंगे। ठीक है, हम तो डूबेंगे ही और तुम्हें भी ले डूबेंगे। तो आपको सिर्फ मार्केट के अंदर लॉजिक ढूंढना है और लॉजिक के साथ साथ आपको जो सेटअप बताया गया है, ठीक है, अब आपको फॉर एन एग्जांपल एक गन दे दी जाए और आपसे कहा जाए कि आप फायर कीजिए, ठीक है, तो आप कहीं भी फायर कर देंगे, या आपको एक पॉइंट ऑफ व्यू दिया जाएगा कि आपको सिर्फ इसी पॉइंट पर फायर करना है, तभी तो आप उस लेवल पर फायर कर पाएंगे। अगर आपके पास हाथ में सिस्टम है, सेटअप है, तो उसको कहां पर प्लेस करना है, ठीक है, वह चीज आपको जाननी जरूरी है। जब तक आप ये चीजें नहीं समझेंगे तब तक आप इस ट्रेडिंग से पैसा नहीं बना सकते हैं। तो यहां पर अगर मैं कोर्स सेल कर रहा हूं या कोर्स को बताने की, कोर्स के बारे में बताने की कोशिश कर रहा हूं, तो इसमें गलत क्या है? इस मार्केट ने मुझे बहुत रुलाया है और मैंने इस मार्केट से अब सीखकर मैं इस मार्केट के साथ चलने लगा हूं। तो अगर आप भी मेरे साथ चलना और दौड़ना शुरू कर देंगे इस मार्केट में, तो क्या ये गलत है? बिल्कुल नहीं, मुझे नहीं लगता कि ये गलत है। मुझे यही लगता है कि आपको मेरे साथ दौड़ना चाहिए, आपको मेरे साथ चलना चाहिए। ठीक है, क्योंकि बहुत से यूट्यूबर्स या बहुत सारी वीडियोस के अंदर वह लॉजिक को शेयर नहीं करते, अपनी वीडियोस को बड़ा करते रहते हैं। वह कैंडल स्टिक पैटर्न सिखाते हैं, ऑप्शन चेन सिखाते हैं, एम पैटर्न सिखाते हैं, डब्ल्यू पैटर्न सिखाते हैं, ठीक है, तरह तरह के डिज़ाइन बनाकर दिखाते हैं, ठीक है, इस ट्रेडिंग पर। लेकिन लॉजिक की बात कोई नहीं करता। आप पूरे यूट्यूब पर देख लीजिए, मैं सिर्फ आपको एक ही लेवल दिया है कि आप सपोर्ट लेवल पर खरीदिए और रेजिस्टेंस लेवल पर बेच दीजिए। आपको किसी ऑप्शन चेन को देखने की ज़रूरत नहीं है, आपको किसी कैंडल स्टिक पैटर्न को देखने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई इंडिकेटर प्लेस करने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको सिर्फ एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल पर ही आपको ट्रेड मिल जाएगा।
ठीक है, लेकिन एक रिटेल ट्रेडर गलती कहां पर करता है पता है? रिटेल ट्रेडर गलती यह कर देता है कि वह मार्केट में जबरदस्ती ट्रेड लेता है। जब मार्केट में ट्रेड दिखे आप तभी ट्रेड लें, लेकिन हम जब ट्रेड लेते हैं जब हमें जबरदस्ती मार्केट के अंदर ट्रेड लेना होता है। ठीक है, मैंने आपको जैसा बताया रिटेल ट्रेडर सिर्फ बीच में कूद कर ही, ठीक है, अपने पैसे को जीरो करते हैं। ठीक है, या तो वह साइडवेज में कूद जाएंगे या मार्केट के अंदर जैसे ये लेवल है इस लेवल से इस लेवल तक वह इस लेवल पर आ जाएंगे तो मार्केट उन्हें लॉस देगा ही देगा। हम अगर सपोर्ट पर खरीदारी करेंगे, रेजिस्टेंस पर बिकवाली करेंगे, ठीक है, तब हम यहाँ पर प्रॉफिटेबल हो सकते हैं, क्योंकि मार्केट को सपोर्ट से रेजिस्टेंस पर जाना ही होगा। ये रूल है मार्केट का, ये एक टेक्निकल लैंग्वेज है और मार्केट को रेजिस्टेंस लेवल से सपोर्ट की तरफ आना ही होगा। ठीक है, ये भी एक टेक्निकल लैंग्वेज है। तो यह इसी तरीके से काम करेगी और करती रहेगी। रिटेल ट्रेडर यहाँ पर यह भी गलती करते हैं कि वह दस हज़ार रुपये मार्केट में इन्वेस्ट करेंगे, जैसा मैंने आपको बताया, यहाँ पर दस हज़ार का वह बीस हज़ार करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, मार्केट के अंदर आप दस परसेंट से लेकर बीस परसेंट तक मार्केट से बाहर एग्जिट हो जाइए। क्यों? क्योंकि एक यहाँ पर यह भी लॉजिक है, बहुत से लोगों ने यह भी सीखा है, अगर किसी एक्यूरेसी को हम जानना चाहते हैं तो 80 टू 90 परसेंट या 95 परसेंट लास्ट होता है। अगर आप 10 ट्रेड ले रहे हैं मार्केट में, अगर आपके 8 सक्सेस हो रहे हैं तो आप प्रॉफिटेबल हैं। लेकिन एक रिटेल ट्रेडर जब पहला ट्रेड लेता है तो उसको 20 परसेंट का प्रॉफिट हो जाता है, लेकिन जैसे ही वो लालच के कारण दूसरा ट्रेड लेता है तो उसको यहाँ पर जो 20 परसेंट आया था वो तो गया ही, उसके साथ साथ वह 10 परसेंट ऊपर को रखकर दे आता है मार्केट को कि लो भाई ये भी आपका था जो मैं आपको वापस करके जा रहा हूं। अब यहां पर रिटेल ट्रेडर के पास 10 ट्रेड थे, जिसमें से उसने एक ट्रेड में 20 परसेंट का प्रॉफिट किया था, दूसरी ट्रेड में उसने 30 परसेंट का लॉस कर लिया, तो प्रॉफिट भी गया और लॉस भी अपने हाथ से चला गया। ठीक है, लॉस में भी हम आ गए। तो यहां पर क्या लॉजिक है कि ये जो 10 ट्रेड हैं, इन 10 ट्रेड में से आपको ये नहीं पता कि कौन सा ट्रेड मेरे लिए माइनस जाएगा और कौन सा ट्रेड मेरे लिए पॉजिटिव जाएगा। बस हमें ये पता है कि मार्केट के अंदर ये जो 8 ट्रेड हैं यह हमारे प्रॉफिटेबल हैं। ऐसा भी हो सकता है कि मार्केट में जो ये 2 ट्रेड हैं ये हमें शुरू में ही मिल जाए। ठीक है, तो हमें लॉजिक के साथ मार्केट में ट्रेड करना चाहिए। आपको जो सेटअप दिया गया है उसे सही जगह पर प्लेस कीजिए, तभी आप मार्केट से पैसा बना सकते हैं। मैं फिर से एक ही बात करूंगा कि जिन लोगों ने हमारे कोर्स को बाय किया है और अगर उन्होंने हमारी बताई हुई स्ट्रेटेजी को इस सेटअप पर अगर फॉलो किया होगा, ठीक है, तो मैं ये चीज़ की गारंटी के साथ कह सकता हूं कि वह 100% यहां पर प्रॉफिटेबल होंगे। ठीक है, अगर उन्होंने सही समय पर इस सेटअप को एग्जीक्यूट किया होगा।
अगर उन्होंने ऐसा नहीं किया होगा तो वह वाकई में ही कहीं ना कहीं लॉस में खड़े होंगे। लेकिन मार्केट का सेंटीमेंट, मार्केट का लॉजिक यही है कि वह वर्क जो करता है वह सेटअप के अकॉर्डिंग ही करता है, ठीक है, क्योंकि ये टेक्निकल लैंग्वेज है, हमने इसको पूरे अच्छी तरीके से समझने की कोशिश की है और कर भी रहे हैं। अब बात करते हैं कल के डेटा की कि कल के लिए एफ I D I क्या करके गए हैं। देखिए यहाँ पर F, F I D I यहाँ पर फिर से एफ आई नहीं चाहते हैं, वह कहीं नहीं कह रहे हैं कि वह मार्केट को ऊपर की साइड लेकर जाएंगे, ठीक है। और डी I ने यहाँ पर केवल और केवल पाँच सौ तिरसठ करोड़ रुपए की खरीदारी की है। अगर आप उससे पहले देखेंगे, यानी कि कल के चार्ट पर जो डी I का डेटा है वहाँ पर उन्होंने ग्यारह सौ सतहत्तर करोड़ रुपए की खरीदारी की थी, लेकिन यहाँ पर यह डेटा वीक हो गया, वह केवल और केवल पाँच सौ तिरसठ करोड़ रुपए की खरीदारी करके गए हैं। और यहाँ पर एफ आई इंडेक्स फ्यूचर का जो डेटा है, ठीक है, यहाँ पर यह केवल पाँच सौ सत्ताईस करोड़ रुपए, स्टॉक फ्यूचर में यह लोग सत्रह सौ पाँच करोड़ रुपए और स्टॉक ऑप्शंस में ये लोग दो सौ दस करोड़ रुपए की खरीदारी करके गए हैं। तो इस डेटा के हिसाब से अगर कल के चार्ट का व्यू देखा जाए, ठीक है, जैसा एफ आई का है, एफ आई इस मार्केट को ऊपर ले जाना नहीं चाहते हैं, तो हमें मार्केट के अंदर एक चीज़ तो क्लियर है कि मार्केट ऊपर नहीं जाने वाला, ज़्यादा ऊपर नहीं जाएगा, ट्रेंडिंग नहीं होगा, मार्केट की एक अपसाइड की तरफ मूव पकड़ ले। अब मार्केट किस तर-, किस तरीके से वर्क कर सकता है, जैसा डी I खरीदारी करके गए हैं, यहाँ पर एफ आई ने भी तीन जगह पैसा इन्वेस्ट किया है, तो मार्केट ट्रैप करने के लिए कॉल बायर को ज़रूर बुलाएगा और उसके बाद मार्केट अगेन एक पुट साइड की तरफ वर्क करेगा। क्यों? क्योंकि जो डी I का डेटा है वह कहीं ना कहीं कल के डेटा से वीक है और एफ आई का जो डेटा है वह भी कहीं ना कहीं कल के डेटा से वीक है। तो आप यह चीज़ समझ सकते हैं कि मार्केट की जो का जो सेंटिमेंट है वह अपसाइड की तरफ नहीं है, ठीक है, वह अपसाइड की तरफ नहीं है। अब मेरे कहने का मतलब आप गलत मत समझ जाना, फिर आप मुझे कमेंट करेंगे कि आपने कहा था कि मार्केट तो नीचे जाएगा और ये ऊपर भाग गया। आप मार्केट के अंदर मार्केट के जो सेटअप हैं, यानी कि मार्केट में सपोर्ट, रेजिस्टेंस, इस तरीके के वर्क करने दीजिए मार्केट को। जब ये मार्केट आपको वर्क करके दे देगा, ठीक है, तो आपको खुद ब खुद ट्रेड दिखेगा कि मार्केट के अंदर क्या ट्रेड है, ठीक है। अगर लेकिन अगर आप इस सेटअप के अगेंस्ट जाएंगे या जो मैं आपको बताने और सिखाने की कोशिश कर रहा हूं इसके अगेंस्ट चलकर जाएंगे तो आप यहां पर लॉस कर लेंगे। मेरा सीधा सा लॉजिक है कल के लिए कि मार्केट अप साइड में नहीं जाने वाला, ठीक है। और यहां पर जो डीआई और एफआई ने अपने जो खरीदारी की है, उन्होंने एक छोटे लेवल से खरीदारी की है कल के मुकाबले, ठीक है। कल से उनका डेटा थोड़ा वीक है, तो यहां पर मार्केट जैसे आज इतना ऊपर भाग गया था, ठीक है, तो कल मार्केट में स्टार्टिंग ऐसा बेस नहीं होने वाला है। तो यह लॉजिक आपको सीखने और समझने होंगे। अब ऐसा कहीं भी नहीं है कि मार्केट सीधा नीचे भाग जाएगा या मार्केट कहीं भी ऐसा नहीं है कि मार्केट एक ही तरफ चलता रहे। ट्रेंडिंग मार्केट नहीं होने वाला है। मार्केट जो वर्क करता है वह इस तरीके से करता ही करता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर लॉजिक ढूंढने हैं और वही लॉजिक मैंने आपके साथ शेयर किए हैं जो मार्केट वर्क करता है एक्चुअल में।